हेलो फ्रेंड्स, मैं Shikha आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करती हूँ। आज हम सांभर बनाएंगे। सांभर बनाने के लिए सबसे पहले हम दो से तीन इमली लेंगे और इमली को पानी में भिगो लेंगे। हम इमली को पानी में इसलिए रख रहे हैं जिससे इमली सॉफ्ट हो जाए और इसका पल्प आसानी से निकल जाए। अब इसे ऐसे ही पंद्रह से बीस मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब हम आधा कप अरहर की दाल लेंगे। हमने इसे पहले ही आधे घंटे के लिए पानी में भिगो कर रख दिया था। देखिए ये कुछ इस तरीके से फूल जाएंगे। अब इन्हें कुकर में उबाल लेंगे। इसके लिए कुकर लेंगे और दाल को इसमें डाल देंगे। अब इसमें एक चौथाई कप कटा हुआ कद्दू, एक चौथाई कप कटी हुई लौकी, एक चौथाई कप कटी हुई गाजर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और करीब एक गिलास पानी डालेंगे। ध्यान रहे हमें पानी इतना ही डालना है जिसमें सारी चीज़ें अच्छे से डूब जाएं। अब कुकर बंद कर देंगे और गैस ऑन कर देंगे और तेज आंच पर एक सीटी आने तक का इंतज़ार करेंगे और फिर गैस धीमी कर देंगे। एक सीटी आ चुकी है, अब गैस को धीमी कर देंगे और फिर से एक सीटी आने तक का इंतज़ार करेंगे। दोबारा से सीटी आ चुकी है, अब गैस ऑफ कर देंगे और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। तब तक इमली को देख लेते हैं। देखिए इमली सॉफ्ट हो गई है। अब इसे मसलते हुए इसका सारा रस निकाल लेंगे।
इसका सारा रस निकल गया है। अब इमली को निकाल लेंगे और पानी को छान लेंगे। अब सांभर बनाएंगे। इसके लिए कढ़ाई गरम करेंगे। अब इसमें दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे। अब इसमें एक चम्मच राई, एक चम्मच मेथी दाना, दो सूखी लाल मिर्च, दो कटी हुई हरी मिर्च और सात से आठ करी पत्ता डालकर थोड़ा चला लेंगे। अब दो से तीन कटे हुए टमाटर डालेंगे और स्वाद अनुसार नमक डालकर सभी को अच्छे से मिला लेंगे। अब इसे ढक देंगे और पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। तब तक हम दाल को देख लेते हैं। देखिए, दाल के साथ बाकी चीज़ें भी अच्छे से पक चुकी हैं। हम इसे एक बार प्रेस करके देखेंगे। देखिए, ये दब गया है, इसका मतलब ये अच्छे से पक चुका है। अगर ये प्रेस करने पर दबे ना तो आप इसे दोबारा से एक सीटी आने तक पका सकते हैं। अब एक रई लेंगे और इसे चलाते हुए सारी चीज़ों को अच्छे से मैश कर लेंगे। अब टमाटर के पकने का इंतज़ार करेंगे और फिर दाल को इसमें डाल देंगे। पाँच मिनट हो गई हैं, अब इसे खोलकर देख लेते हैं। टमाटर भी पक चुके हैं। हम टमाटर को अच्छे से मैश कर लेंगे। अब इसमें डेढ़ चम्मच सांभर मसाला डालेंगे।
अब इसमें उबली हुई दाल डाल देंगे और इमली के पानी को भी डाल देंगे। अगर आपके पास इमली ना हो तो आप इसमें नींबू का रस भी डाल सकते हैं। अब इसे दो मिनट के लिए उबलने देंगे। इसमें उबाल आ चुका है, इसे एक बार चलाकर देख लेते हैं। देखिए, हमें इसे इतना ही पतला रखना है। अगर ये गाढ़ी हो जाए तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं। अब इसमें कुछ कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और मिला लेंगे। सांभर बन गई है। अब गैस बंद कर देंगे। सांभर बनकर तैयार है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। आप इसे dosa, vada या idli के साथ एंजॉय कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।